हेलो दोस्तों, Study Mood में आपका स्वागत है। बिहार दरोगा परीक्षा 2021 को ध्यान में रखते हुए Edutriya के VOL-3 में स्टार्ट किया हूँ। इससे पहले SET-1 में करा चुका हूँ, ये SET-2 है जिसमें सभी एक से लेकर 100 प्रश्न है और जहाँ भी महत्वपूर्ण पॉइंट लगा है मैं आपको बताते चलूँगा। आपको अपना स्कोर जरूर बताना है। इससे पहले SET-1 में करा चुका हूँ, उसका लिंक नीचे मिल जाएगा, वो भी देख लीजिएगा। और प्लीज़ अपना स्कोर जरूर बताइएगा और ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट भी कीजिएगा। चलिए शुरुआत करते हैं।
सबसे पहला क्वेश्चन है, वर्ष 2021 के लिए साहित्य का नोबेल पुरस्कार सम्मान से किस व्यक्ति को सम्मानित किया गया है? तो 2021 का जो साहित्य के लिए नोबेल पुरस्कार मिला है ये अब्दुल रज्जाक गुरनाह को मिला है और ये तंजानिया से हैं। इन्होंने एक बुक लिखा था उपनिवेशवाद के चलते, उपनिवेशवाद जो हुआ था उसके चलते बहुत से शरणार्थी प्रॉब्लम आ गया है, उस, उसी पर यह आधारित बुक है। तो पहले के आंसर क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा। भारत में देखिए, भारत में 1913 में सबसे पहले साहित्य के क्षेत्र में ही नोबेल पुरस्कार मिला था रविन्द्रनाथ टैगोर को और उनके बुक गीतांजलि के लिए। रविन्द्रनाथ टैगोर ने ही हमारा राष्ट्रीय गान जनगण मन भी लिखा था। ठीक, क्वेश्चन नंबर 2 देखिए कि अक्टूबर 2021 में किस राज्य के प्रसिद्ध सफेद प्याज को जीआई टैग मिला है? सफेद प्याज को जो जीआई टैग मिला है ये महाराष्ट्र के आपको सफेद प्याज है। महाराष्ट्र में सबसे ज़्यादा प्याज होता है, ये भी ध्यान में रखिएगा। कर्नाटक में सबसे ज़्यादा कॉफ़ी होता है, असम में सबसे ज़्यादा चाय होता है। क्वेश्चन नंबर 3 देखिए कि छठवें फिल्म फेयर पुरस्कार 2021 के सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री के पुरस्कार किसे मिला है? तो सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री के पुरस्कार जो मिला है तापसी पन्नू को मिला है और सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का पुरस्कार मिला है इरफान खान को मिला है, इरफान खान को मिला है। अब आपसे क्वेश्चन ये बन सकता है कि जो सड़सठवें अभी हुआ है, सड़सठवें फिल्म फेयर जो आपको माफ कीजिएगा, सड़सठवें नेशनल फिल्म फेयर, जो नेशनल फिल्म फेयर आपको अवार्ड मिला है, इसमें आपको किनको किनको मिला है? तो जो नेशनल फिल्म फेयर अवार्ड अभी मिला है ये सड़सठवां जो मिला है, इसमें बेस्ट जो एक्टर हैं, एक्टर के रूप में दो लोगों को चयनित किया गया है, एक मनोज वाजपेयी जो बिहार से हैं और साउथ से आपको धनुष कुमार। ठीक, अब, अब याद रखिएगा, अभिनेत्री अगर पूछता है नेशनल अवार्ड में तो वो आपको कंगना राणावत को आपको चुना गया था उनके फिल्म जो है पंगा और मणिकर्णिका के लिए। अगर दादा साहब फाल्के पुरस्कार इक्यानवा पूछे, ये उस समय ही आपको अनाउंस किया गया था, तो ये रजनीकांत को मिला है। क्वेश्चन नंबर 4 देखिए, शिल्पग्राम महोत्सव 2021 का आयोजन कहाँ किया गया? तो शिल्पग्राम महोत्सव आपको जो आयोजन किया गया है ये आपको असम में आयोजन किया गया है। असम का ही आपको देखिएगा, असम की राजधानी दिसपुर है। असम में आपको बिहू त्यौहार भी मनाया जाता है, चाय महोत्सव भी मनाया जाता है। क्वेश्चन नंबर 5 देखिए, QS best student cities ranking में मुंबई का स्थान है। तो QS best student, student cities ranking में मुंबई का स्थान 106 है। पहले स्थान पर कौन आया है? तो ब्रिटेन की राजधानी लंदन आया है। ठीक, क्वेश्चन नंबर 6 देखिए, हाल ही में भारतीय वायुसेना के नए प्रमुख कौन बने हैं? तो भारतीय वायुसेना के जो नए प्रमुख बने हैं बी आर चौधरी बने हैं। वायुसेना दिवस मनाया जाता है 8 अक्टूबर को, यह भी ध्यान में रखिएगा हर साल। और बी आर चौधरी जी बने हैं। आपसे पूछ सकता है कि आर्मी के अभी प्रमुख कौन है? जो आपको थल सेना है इसके प्रमुख मनोज मुकुंद नरवणे हैं। मनोज मुकुंद याद रखिए, मनोज मुकुंद नरवणे हैं। और नौसेना के कौन है? तो करमबीर सिंह है। अगर पूछ सकता है चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ अभी कौन है? तो जनरल बीपी रावत है, ये भी याद रखिए। क्वेश्चन नंबर 7 है, अमेजोनिया जीरो एक उपग्रह, अमेजोनिया जीरो वन उपग्रह किस परीक्षण यान द्वारा प्रक्षेपित किया गया था? ठीक, ये आपको बताना है। तो ये किया गया था आपको, इसका आंसर हो जाएगा P S L B C fifty one, B हो जाएगा इसका आंसर। क्वेश्चन नंबर एट देखिए, वर्ष 2021 के में किस समुद्र तट को ब्लू फ्लैग प्रमाण पत्र दिया गया? ब्लू फ्लैग जो प्रमाण पत्र दिया जाता है, जो अच्छा आपको समुद्र तट होता है जहां पर गंदगी नहीं होता, उसके लिए दिया जाता है। इसको ईडन, ईडन तट को और कोलम तट दोनों को दिया गया है, तो इसमें आंसर हो जाएगा डी। अभी तक जो आपको मिला हुआ है, से जो ये आपको ब्लू फ्लैग प्रमाण मिला है अभी तक कितने, तो भारत के अभी तक दस समुद्री तटों को मिला हुआ है दो हज़ार इक्कीस तक, याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर नाइन्थ है, सैटेलाइट से, सैटेलाइट फोन से लैस भारत का पहला राष्ट्रीय उद्यान कौन है? जो सैटेलाइट फोन से लैस है ये है आपको काजीरंगा, और काजीरंगा असम में पड़ता है। ये आपको किसके लिए प्रसिद्ध है? तो एक सिंह जो गेंडा होता है उसके लिए प्रसिद्ध है। जिम कार्बेट जो नेशनल पार्क है, ये याद रखिएगा, इसका नाम बदल दिया गया है, इसका नाम बदलकर रामगंगा नेशनल पार्क कर दिया गया है। इसका ही पहले नाम था हेली नेशनल पार्क, ये भी ध्यान में रखिएगा। क्वेश्चन नंबर ग्यारह दस देखिए, एससीओ की इक्कीसवीं जो बैठ, इक्कीसवीं बैठक 2021 कहाँ आयोजित की जाएगी? एससीओ की जो आपको बैठक है ये आपको 2021 में कहाँ आयोजित की गई है ये आपको बताना है। तो ये आपको बताना है एक दस का आंसर क्या आयोजित की गई है, तो ताजिकिस्तान में आयोजित किया गया है। इसका आंसर क्या हो जाएगा? सी हो जाएगा। और अगला जो बैठक 2022 में आयोजित किया जाएगा वो कहाँ पर आयोजित किया जाएगा? तो वो उज्बेकिस्तान में आयोजित किया जाएगा 2022 वाला। आपको जो अभी बैठक हुआ है इसमें एक नौवां सदस्य के रूप में एससीओ को मिला है, ये कौन सा है? तो ईरान है। क्वेश्चन पूछता है, ये बहुत वीवीआई क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर ग्यारह देखिए, मित्र शक्ति सैन्य अभ्यास का आयोजन कहाँ कहाँ किया गया? जो मित्र शक्ति सैन्य अभ्यास होता है ये भारत और श्रीलंका के बीच में होता है, और ये श्रीलंका में ही अम्पारा में ये युद्ध अभ्यास हुआ है। ठीक, क्वेश्चन नंबर बारह है, भारत सरकार ने किस वर्ष तक भारतीय रेलवे को ग्रीन रेलवे बनाने का लक्ष्य रखा है? भारत सरकार ने भारतीय रेलवे को ग्रीन रेलवे जो बनाने का लक्ष्य रखा है यह 2030 तक रखा है। इस बात को ध्यान में रखिएगा। 450 गीगावाट रिन्यूएबल एनर्जी भी उत्पादन करने का जो लक्ष्य रखा गया है वो भी आपको 2030 तक रखा गया है। ये क्वेश्चन पूछ सकता है कि H I V, H I V और मलेरिया पूर्ण रूप से उन्मूलन, उन्मूलन का भी वर्ष 2030 तक रखा गया है, ये भी ध्यान में रखिए। क्वेश्चन नंबर तेरह देखिए, किस राज्य सरकार ने जन सुनवाई योजना शुरुआत की? किस राज्य सरकार ने जन सुनवाई योजना शुरुआत की? तो ये आपको मध्य प्रदेश से सुनवाई किया गया। मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री, मुख्यमंत्री पास आप ऑनलाइन माध्यम से कोई भी आप भेज सकते हैं अपना प्रॉब्लम, तो ये हो जाएगा आपको तेरह का डी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर चौदह देखिए, सेहत ओपीडी पोर्टल किस मंत्रालय द्वारा जारी किया गया? तो सेहत ओपीडी जो आपको पोर्टल है ये आपको टेलीमेडिसिन से संबंधित है और ये रक्षा मंत्रालय द्वारा जारी किया गया, तो इसका आंसर सी हो जाएगा चौदह के। क्वेश्चन नंबर पंद्रह देखिए, पुस्तक human, human right and terrorism in India के लेखक कौन है? ये बहुत महत्वपूर्ण बुक है, ये है सुब्रमण्यम स्वामी जी, ये याद रखिएगा सांसद है। पंद्रह के आंसर डी बी हो जाएगा, पंद्रह के बी। क्वेश्चन नंबर सोलह देखिए, भारत सरकार ने वर्ष 2025-26 तक राजकोषीय घाटा को जीडीपी का कितना प्रतिशत करने का लक्ष्य रखा है? तो पंद्रह छब्बीस तक आपको four point six, four point five करने का लक्ष्य रखा है जीडीपी का आपको राजकोषीय घाटा। ठीक, अब देखिए आगे देखिए क्वेश्चन नंबर सत्रह है कि बजट 2021-22 के अनुसार देश में कुल कितने सैनिक स्कूल खोले जाएंगे। ये कहा गया था कि बजट में ही सैनिक स्कूल खोले जाएंगे 2021-22 के अनुसार, तो 100 सैनिक स्कूल खोले जाएंगे। और इसी में आपको बताया गया था कि एक लेह लद्दाख में सिंधु यूनिवर्सिटी भी खोला जाएगा। क्वेश्चन नंबर अठारह देखिए, अप्रैल 2020 से सितंबर 2020 तक सर्वाधिक एफडीआई किस देश से आया है? तो सर्वाधिक जो एफडीआई आया है ये सिंगापुर से आया है भारत में, ठीक। तो अठारह के आंसर ए हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर उन्नीस देखिए, टोक्यो और ओलंपिक में, पारा ओलंपिक माफ कीजिएगा, ये टोक्यो पारा ओलंपिक में भारत के लिए पहला पदक किसने जीता था? तो भारत के लिए पहला पदक जो टोक्यो पारा ओलंपिक है इसमें जीता गया था भाविना पटेल द्वारा, भाविना पटेल द्वारा जीता गया था पहला पदक, ये ध्यान में रखिएगा। और ये रजत था, और रजत पदक ही आपको जीता गया था आपको पारा ओलंपिक में भी, माफ कीजिएगा पारा ओलंपिक तो दिया ही है आपको, ओलंपिक में भी सबसे पहले रजत पदक ही जीता गया था, मीराबाई चानू द्वारा जीता गया था, वेट आपको वेट लिफ्टिंग में जीता गया था। तो दोनों में सबसे पहले आपको भाविना पटेल ने आपको पारा ओलंपिक में रजत पदक जीता था, और आपको ओलंपिक दे दे तो उसमें आपको किसने जीता था, तो मैंने अभी बताया मीराबाई चानू ने जो लेफ्ट वेट लिफ्टिंग में जीता था, ठीक। जो इसमें रैंक है पारा ओलंपिक में ये आपको चौबीसवां है। किस कितना आपको पदक जीता गया था भारत द्वारा, उन्नीस पदक जीता गया था। और अगर ओलंपिक की बात करें तो अड़तीसवां रैंक पाता है, सात पदक जीता गया था, ठीक। पारा ओलंपिक में पांच आपको गोल्ड मेडल जीता गया था, ये भी ध्यान में रखिएगा। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर बीस देखिए, टोक्यो पारा ओलंपिक में स्वर्ण पदक जीतने वाले बैडमिंटन खिलाड़ी प्रमोद भगत का संबंध बिहार से किस जिले से है? टोक्यो पारा ओलंपिक में आप देखिएगा प्रमोद भगत जी आपको एक गोल्ड जीते थे, इनका आप किस आपको बिहार के किस जिले से संबंध है, ये क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है, ठीक। तो इनका संबंध है हाजीपुर जिला, ये मतलब वैशाली जिला से संबंधित है, ठीक। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, ये बैडमिंटन में स्वर्ण पदक जीते थे। अब एक नाम और याद रखिएगा जिनका संबंध मुजफ्फरपुर से है, वो भी आपको कांस्य पदक जीते थे, हाई जंप में वो जीते थे, इनका नाम है शरद कुमार। शरद कुमार जो है हाई जंप में मुजफ्फरपुर से थे, वो भी आपको कांस्य पदक जीते थे टोक्यो पैरालंपिक में। क्वेश्चन नंबर इक्कीस देखिए, किस देश ने भारत में ब्रह्मोस मिसाइल सहित अन्य उपकरण खरीद हेतु समझौता किया है? ब्रह्मोस जो मिसाइल है ये रसिया और भारत ने मिलकर बनाया है और इसको खरीदने के लिए समझौता जो किया है ये फिलीपींस ने किया है। तो इक्कीस के आंसर सी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर बाईस देखिए, किन संस्था द्वारा देश के पहले नैनो यूरिया लिक्विड लॉन्च किया गया है? देश का पहला नैनो यूरिया लिक्विड जो लॉन्च किया गया है ये इफ्को द्वारा लॉन्च किया गया है, ये ध्यान में रखिएगा। बाईस के आंसर सी हो जाएगा, इफ्को द्वारा दिल्ली में। क्वेश्चन नंबर तेईस देखिए, हाल ही में एस्टोनिया के पहली महिला प्रधानमंत्री बनी है। एस्टोनिया की पहली महिला जो प्रधानमंत्री बनी है इनका नाम है काजा कालास, और भारत की पहली महिला जो प्रधानमंत्री बनी थी वो है इंदिरा गांधी। क्वेश्चन नंबर चौबीस देखिए, न्यूनतम आंकड़े के अनुसार भारत का दूसरा सबसे बड़ा तेल आपूर्तिकर्ता देश बन गया कौन है? तो ये आपको बन गया है सऊदी अरब को पछाड़ कर ये अमेरिका बन गया है, ठीक। और पहला कौन है? पहला तो आपको इराक ही किया है, ठीक। पहला जो सबसे ज्यादा तेल आता है इराक से, दूसरे पर आपको अब अमेरिका आया है, तीसरे पर सऊदी अरब चल गया है, ठीक। तो ये आपको चौबीस के आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर सी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर पच्चीस देखिए, किस देश ने निवेश को बढ़ाने हेतु नई नागरिकता नीति दो हज़ार इक्कीस की शुरुआत की है? तो नई नागरिकता नीति दो हज़ार इक्कीस की जो शुरुआत की गई है उसके द्वारा ही, जिसके द्वारा होप मिशन की शुरुआत किया गया था, मतलब कि यूएई द्वारा, ठीक, यू ए यू ई, ये याद रखिएगा, यहाँ से क्वेश्चन बार बार पूछता है, डी हो जाएगा पच्चीस का। क्वेश्चन नंबर छब्बीस देखिए, ये मैथ का क्वेश्चन है, चलिए मैं मात्र इसका आंसर बता देता हूँ। इसका देखिए आप खुद ही बनाना होगा आपको, इसका आंसर हो जाएगा बी, छब्बीस का आंसर बी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सत्ताईस देखिए, क्वेश्चन नंबर सत्ताईस का आंसर हो जाएगा यहाँ पर बी।
क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस देखिए, क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस के आंसर भी क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर उनतीस देखिए, क्वेश्चन नंबर उनतीस मैथ का यहाँ पर रोक कर आप मैथ खुद ही बनाइएगा, ये हो जाएगा इसका आंसर सी। क्वेश्चन नंबर तीस देखिए, क्वेश्चन नंबर तीस भी दिया है मैथ का क्वेश्चन है, इसका भी आंसर क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा। अब चलिए आगे देखते हैं। क्वेश्चन नंबर इकतीस, निम्नलिखित में कौन सा राज्य पड़ोसी देश भूटान के साथ सीमा नहीं बनाता? तो भूटान के साथ चार राज्य ऐसे हैं सीमा जो बनाते हैं, एक तो असम है, पश्चिम बंगाल है, अरुणाचल प्रदेश है, और एक राज्य और याद कीजिए कौन सा है, तो भूटान के साथ चार है तो एक सिक्किम है, एक सिक्किम। ऐसे चार राज्य जो भूटान के साथ सीमा बनाते हैं। तो ये पूछ रहा है कि कौन सा नहीं बनाता, तो इनमें से आपको हो जाएगा उपयुक्त में से कोई नहीं, क्योंकि ये तीनों आपको सीमा बनाते हैं। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, डी। ये पूछ रहा था कौन नहीं बनाता है, ये याद रखिए। क्वेश्चन नंबर बत्तीस देखिए, अरावली पहाड़ी पश्चिमी छोर से निम्न में से कौन सी नदी निकलती है? अरावली जो पहाड़ी है यहाँ पर देखिएगा ऐसे है, इसके पश्चिमी छोर से जो नदी निकलती है ये दो नदी है, एक तो लूनी है एक माही है, ठीक। लूनी जो है रण के कक्ष में गायब भी हो जाती है, ये ध्यान में रखिएगा। और ये पश्चिम की तरफ बहने वाली नदियाँ है, जैसे पश्चिम की तरफ बहने वाली सबसे लंबी नदी नर्मदा है, उसके बाद ताप्ती है, लूनी है, माही है, ये सब है, ठीक। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, डी हो जाएगा। आगे चलते अब क्वेश्चन नंबर तैंतीस देखिए, हिमालय के प्रादेशिक विभाजन चार विभागों में की गई है, जिसमें नेपाल हिमालय की लंबाई कितना है? तो नेपाल हिमालय की लंबाई आपसे पूछ रहा है, जो प्रादेशिक विभाजन किया गया है नदियों के बीच में बांटकर, ये आपको बताना है, ठीक। तो इसका है 800 किलोमीटर तक, ठीक। तो इसका आंसर हो जाएगा तैंतीस का आंसर ए हो जाएगा। और ये काली और तीस्ता नदी के बीच में कौन सा हिमालय पड़ता है, ये आपसे पूछा, तो नेपाल हिमालय पड़ जाएगा, काली और तीस्ता नदी के बीच में। क्वेश्चन नंबर चौंतीस देखिए, सैंडल पीक, सैंडल पीक कहाँ अवस्थित है? तो ये उत्तरी अंडमान में है और ये अंडमान निकोबार के सबसे ऊंची पीक है सैंडल पीक। क्वेश्चन नंबर पैंतीस है कि दिए गए विकल्प में कौन कृष्णा की सहायक नदी नहीं है? कृष्णा की सहायक नदी कौन नहीं है? पेनगंगा नहीं है। पेनगंगा जो है ये पेन, पेनगंगा, इंद्रावती, मंजीरा, ये गोदावरी की सहायक नदी है और गोदावरी को वृद्ध गंगा के नाम से भी जाना जाता है और दक्षिणी गंगा के नाम से भी जाना जाता है। दक्षिणी दक्षिणी भारत की गंगा अगर पूछे, दक्षिण भारत की गंगा, तो उसे कौन कहा जाता है? कावेरी को। दक्षिणी गंगा पूछे तो गोदावरी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर आगे देखिए, क्वेश्चन नंबर छत्तीस देखिए, विश्व में तंबाकू का सबसे बड़ा उत्पादक देश कौन है? विश्व में तंबाकू का सबसे बड़ा उत्पादक देश जो है ये कौन है, ये आपको बताना है। चीन है, खुद तो उत्पादक भी है, उपभोक्ता भी है, ठीक। और भारत में सबसे ज्यादा तंबाकू कहाँ होता है? आंध्र प्रदेश में। क्वेश्चन नंबर सैंतीस देखिए, भारत के किस क्षेत्र में अत्यधिक असंचित खेती की जाती है? असंचित खेती की जाती है भारत के किस क्षेत्र में? तो आपको दक्कन के पठार वाले क्षेत्र में, क्योंकि पानी वहां पर बहुत कम है, ठीक। तो ये सैंतीस के आंसर सी है। क्वेश्चन नंबर अड़तीस कि लोनार झील कहाँ अवस्थित है? जो लोनार झील है ये कहाँ पर अवस्थित है, ये आपको बताना है। ये महाराष्ट्र में अवस्थित है लोनार झील। चिलिका झील उड़ीसा में स्थित है, ठीक। क्वेश्चन नंबर उनतीस देखिए, दिए गए विकल्प में कौन स्थलरुद्ध देश है? स्थलरुद्ध मीन्स की आपको कहीं भी इसका सीमा समुद्र से नहीं लगता, लैंडलॉक कंट्री कौन सा इसमें से है? तो हंगरी हो जाएगा, हंगरी इसमें से आंसर हो जाएगा, ठीक। क्वेश्चन नंबर चालीस देखिए, निम्न में से कौन मेघालय का पठार का भाग नहीं है? मेघालय के पठार में आपको गारो आ जाते हैं, आपको यहाँ पर देखिए गारो, खासी, जयंती आ जाएंगे, लेकिन भुवन की पहाड़ी इसका भाग नहीं है, तो इसका आंसर क्या आ जाएगा? चालीस के आंसर डी हो जाएगा। तो भुवन के पहाड़ी किसका भाग है? तो ये लुसाई जो हिल्स है उसका भाग है, ठीक।
क्वेश्चन नंबर इकतालीस, राष्ट्रीय आय समिति का गठन किस वर्ष किया गया? राष्ट्रीय आय समिति का गठन जो किया गया था ये किस वर्ष किया गया था और इसके अध्यक्ष कौन बनाए गए थे? तो पीसी महालनोबिस अध्यक्ष बनाए गए थे और उन्नीस सौ उनचास में ही इसका गठन किया गया था। क्वेश्चन नंबर बयालीस देखिए, प्रच्छन्न बेरोजगारी के अन्य नाम से जाना जाता है। प्रच्छन्न बेरोजगारी को ही अल्प बेरोजगारी के नाम से भी जाना जाता है, तो ये याद हो जाएगा इसमें से प्रच्छन्न बेरोजगारी को ही अल्प बेरोजगारी। बयालीस का आंसर सी है। क्वेश्चन नंबर तिरालीस देखिए, जीएसटी क्या है? जीएसटी एक प्रकार का क्या है? अप्रत्यक्ष कर है। और जीएसटी सबसे पहले कहाँ लागू किया गया था? तो फ्रांस में। भारत में कब लागू किया गया था? तो दो हज़ार सत्रह में, एक जुलाई दो हज़ार सत्रह को। और सबसे पहले असम में लागू किया गया था, भारत के असम में जीएसटी लागू किया गया था। यह ध्यान में रखिएगा। कौन से मॉडल पर लागू किया है? तो ये कनाडा वाला मॉडल पर भारत में लागू किया है जीएसटी। क्वेश्चन नंबर चौवालीस देखिए, सार्वजनिक क्षेत्र में विनिवेश को क्या कहते हैं? सार्वजनिक क्षेत्र में विनिवेश को क्या कहते हैं? तो निजीकरण कहते हैं। ये याद रखिएगा, चौवालीस के आंसर ए हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर पैंतालीस देखिए, आय और उपभोग में किस प्रकार का संबंध है? आय और उपभोग में क्या है? ये डायरेक्ट आपको प्रत्यक्ष संबंध होता है, ये ध्यान में रखिएगा। आय बढ़ने पर उपभोग भी बढ़ता है, ठीक। तो पैंतालीस का आंसर सी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर छियालीस देखिए, निम्नलिखित में कौन सा घटक जलवायु परिवर्तन के मुख्य कारण है? जलवायु प्रदूषण के मुख्य कारण जो है, जलवायु मतलब ग्लोबल वार्मिंग के लिए प्रदूषण भी है, ओजोन क्षरण भी है और ग्रीन हाउस गैस भी है। ओजोन जो है इसकी फार्मूला ओ थ्री होता है, ये समताप मंडल में मिलता है, ये भी ध्यान में रखिएगा। क्वेश्चन नंबर सैंतालीस देखिए, क्योटो प्रोटोकॉल किस वर्ष U N F C C double U N F double triple C द्वारा स्वीकार किया गया था? ये आपको बताइए, ये कब क्योटो प्रोटोकॉल, क्योटो का कहाँ पर स्थित है? ये जापान के शहर है क्योटो, और ये उन्नीस सौ संतानवे में स्वीकार किया गया था। सैंतालीस का आंसर ए है। क्वेश्चन नंबर अड़तालीस देखिए, ओजोन परत कहाँ अवस्थित है? देखिए आ गया क्वेश्चन, इसका फॉर्मूला होता है ओ थ्री और इसका सबसे बड़ा दुश्मन है सी एफ सी, क्लोरोफ्लोरोकार्बन, और ये समताप मंडल इसकी स्ट्रेटोस्फीयर में स्थित है, ठीक। अड़तालीस का आंसर क्या हो जाएगा? बी। सबसे निचला वाला मंडल क्या है? तो वो है आपको सबसे निचला वाला मंडल है क्षोभ मंडल, जिसमें सभी मौसमी घटनाएं होती है, और स्ट्रेटोस्फीयर में मौसमी घटनाएं आपको नहीं होती है, इसलिए वहां पर देखिएगा हवाई जहाज या कोई भी जेट विमान उड़ाया जाता है। क्वेश्चन नंबर उनचास देखिए, निम्नलिखित में प्रश्नों को सुमिलित करें, निम्नलिखित आपको सुमिलित करना है। सिमलीपाल देखिए कहाँ पर है? उड़ीसा में स्थित है। गिर यहाँ पर दिया हुआ है, गिर कहाँ पर है? आपको एशियाई शेर के लिए प्रसिद्ध है, ये आपको कहाँ पर है? गुजरात में है। जिम कार्बेट राष्ट्रीय उद्यान, अब इसका नाम रामगंगा नेशनल पार्क रख दिया गया है, ये आपको कहाँ है? उत्तराखंड में स्थित है। और सरिस्का देखिए, सरिस्का जो है ये राजस्थान में स्थित है, सरिस्का तो बचा हुआ जो उत्तर प्रदेश दे रहा है ये गलत दे रहा है, ठीक, एक बात ध्यान में रखिएगा, सरिस्का राजस्थान में स्थित है, उत्तर प्रदेश में दुधवा है, तो यहाँ पर दुधवा इनको लिख देना चाहिए था, इस बात को ध्यान में रखिएगा। तो इसका आंसर छोड़ दीजिए, क्योंकि इसमें आपको अगर यहाँ पर आप मिला सकते हैं तो यहाँ से ऐसे मिला सकते हैं, ये सरिस्का यहाँ पर उत्तर आप माफ कीजिएगा, यहाँ राजस्थान लिख दीजिएगा, ठीक। क्वेश्चन नंबर देखिए इक्यावन देखिए, वन रिपोर्ट 2019 के अनुसार किस राज्य में वनों का प्रतिशत ज्यादा है? सबसे ज्यादा प्रतिशत पूछ रहा है, वनों का प्रतिशत सबसे ज्यादा कहां पर है? तो प्रतिशत के हिसाब से आपको मिजोरम में पड़ेगा। अगर आपसे ये पूछे कि सबसे ज्यादा आपको क्षेत्रफल के हिसाब से सबसे ज्यादा कहां पर है, तो मध्य प्रदेश में क्षेत्रफल के अनुसार सबसे ज्यादा वन, ठीक है। और आपको जनजाति भी, जंगली क्षेत्र में जनजाति लोग मतलब जंगली वन वाला क्षेत्र में रहते हैं जनजाति लोग, ठीक। तो जनजाति जो है सबसे ज्यादा प्रतिशत पूछे तो वो भी मिजोरम हो जाएगा, और अगर सबसे ज्यादा जनसंख्या पूछे तो वो भी कहाँ हो जाएगा? मध्य प्रदेश हो जाएगा। ये ट्रिकली याद कर लीजिएगा, ठीक। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? डी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर इक्यावन देखिए, सतफल किसे, सतफल किसमें विकसित होता है? तो सतफल किसमें विकसित होता है? तो ये अंडाशय में विकसित होता है, ठीक। क्वेश्चन नंबर बावन देखिए, कॉड लीवर तेल मुख्य रूप से किसमें किससे संबंधित है? जो कॉड लिवर तेल पाया जाता है ये आपको मछली के देखिएगा, मछली से मिलता है आपको, और इसमें विटामिन डी की प्रचुर मात्रा होती है। बावन के आंसर क्या हो जाएगा? ये हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर तिरपन, निम्न में से किसे प्रोटीन कारखाना कहा जाता है? तो प्रोटीन का कारखाना जो कहा जाता है ये राइबोसोम को कहा जाता है। यहीं पर प्रोटीन का संश्लेषण होता है। 20 एमिनो एसिड मिलकर एक प्रोटीन का निर्माण करते हैं। प्रोटीन के निर्माण में 20 एमिनो एमिनो एसिड मिलते हैं, ठीक। क्वेश्चन नंबर चौवन देखिए, वह जीव जिनमें केंद्रक झिल्ली का अभाव होता है क्या कहा जाता है? जिनमें केंद्रक झिल्ली का अभाव होता है उन्हें प्रोकैरियोटिक कहा जाता है। क्या? प्रोकैरियोटिक कहा जाता है, ठीक। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? चौवन का आंसर बी। क्वेश्चन नंबर पचपन देख लीजिए कि सिनकोना पौधे के किस भाग से कुनैन प्राकृतिक रूप से पाया जाता है? कुनैन जो है इसका मलेरिया के दवा के लिए उपयोग किया जाता है और ये सिनकोना के छाल से पाया जाता है, ठीक। तो पचपन के आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर? डी। क्वेश्चन नंबर छप्पन देखिए, निम्नलिखित में कौन संशोधित भूमिगत ताना का एक उदाहरण है? संशोधित भूमिगत जो ताना है इसके उदाहरण जो हो जाएगा ये आलू हो जाएगा, ठीक। और शकरकंद किसका उदाहरण हो जाएगा? तो ये संशोधित जड़ का उदाहरण हो जाएगा। संशोधित जड़ दे तो आपको शकरकंद, संशोधित ताना देता है तो आलू लगाना होगा। क्वेश्चन नंबर संतावन देखिए कि निम्नलिखित में कौन सा कथन फ्लोएम के बारे में सही नहीं, फ्लोएम के बारे में सही है? ये देखिए कौन सा कथन फ्लोएम के बारे में सही है? तो फ्लोएम फोटोसिंथेटिक उत्पादों का परिवहन करता है, ये आपको सही है, ठीक। फ्लोएम जो करता है ये जो खाद्य पदार्थ है उसका परिवहन करता है खाद्य पदार्थों का, और जो जल का परिवहन करता है वो जाइलम करता है। तो इसमें से अगर सही हम पूछ पूछे तो संतावन का आपका बी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर अंठावन देखिए कि स्थलीय हरे पौधे की पत्तियों से कितनी मात्रा में उपलब्ध सौर ऊर्जा को खाद्य ऊर्जा में परिवर्तित किया जाता है? हरे पौधा क्यों दिखाई देते हैं? क्लोरोफिल के कारण। और जो आपको पूछ रहा है कि अब पत्तियों में कितनी मात्रा में उपलब्ध सौर ऊर्जा को खाद्य ऊर्जा में आपको परिवर्तन किया जाता है, तो एक परसेंट, ये याद रखिएगा। इसके आंसर क्या हो जाएगा? अंठावन के आंसर ए हो जाएगा। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर उनसठ देख लीजिए। ये दे रहा है कि कैल्शियम कार्बाइड का उपयोग हरे फलों को पकाने के लिए किया जाता है, क्योंकि यह बनता है, कैल्शियम जो कार्बाइड है ये आपको पकाने के लिए किया जाता है, ये क्योंकि यह बनाता है, ये क्या बना जाता है? एस्टिलीन बना देता है, ठीक। कैल्शियम कार्बाइड नमी के संपर्क में आता है तो एस्टिलीन बन जाता है, ठीक। इसके आंसर क्या हो जाएगा? ए हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सात देखिए, कार्बन का क्रिस्टलीय अपरूप निम्नलिखित में से है। तो कार्बन का जो एक क्रिस्टलीय अपरूप है, एक तो आपको ग्रेफाइट हो जाएगा, सोना, अब माफ कीजिएगा हीरा भी आपको इसका आपको अपरूप ही होता है, जिसके आंसर क्या हो जाएगा? साठ के आंसर बी हो जाएगा। क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर इकसठ देखिए, एन कोश में अधिकतम इलेक्ट्रॉनों की संख्या कितनी हो सकती है? तो अलग अलग कोश है, वैसे ही एन कोश है, जैसे के एल एम एम एन कोश है, तो एन कोश में आपको देखिएगा अधिकतम जो संख्या हो सकता है बत्तीस हो सकता है। इसका आंसर क्या हो जाएगा? डी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर बासठ देखिए कि आधुनिक आवर्त सारणी में उस समूह का नाम बताइए जिसमें ऐसे तत्व हैं जो सभी गैस हैं, सभी गैस हैं वो आपको बताना है कौन से हैं, जैसे कि नियोन, आर्गन, क्रिप्टोन, सभी आपको अक्रिय गैस कहा जाता है या निष्क्रिय गैस भी कहा जाता है। ये आपको समूह आठ अठारह में मिलेंगे, ठीक, जिसमें सभी गैस है। क्वेश्चन नंबर तिरसठ है कि पपीता में कौन सा अम्ल पाया जाता है? तो पपीता में जो अम्ल पाया जाता है ये कौन सा पाया जाता है? तो इसका यहाँ पर हो जाएगा एस्कॉर्बिक अम्ल पाया जाता है, ठीक। पपीता में विटामिन ए के भी प्रचुर मात्रा मिलता है, ये भी ध्यान में रखिएगा। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर चौंसठ देख लीजिए। क्वेश्चन नंबर चौंसठ है कि क्षारक वो रासायनिक पदार्थ है जो जल में घुलकर मुक्त करते हैं। क्षारक वो रासायनिक पदार्थ है जो जल में घुलकर क्या मुक्त करते हैं, तो ये OH मुक्त करते हैं, OH। और जो H देते हैं वो अम्ल होते हैं, ठीक। तो आपको ये याद रखिएगा क्षार के बारे में कि क्षार जो होता है ना, ये लाल लिटमस पत्र को क्या कर देता है, नीला कर देता है, और जो नीला लिटमस पत्र को लाल कर दे वो अम्ल होता है। अम्ल खट्टा होता है, क्षार कड़वा होता है। अम्ल का जो प्रवृत्ति होता है ये जीरो से देखिएगा पीएच स्केल पर आपको जो सात होता है उससे कम होगा, जीरो से लेकर सात तक, और सात से लेकर चौदह तक क्षारीय होता है। क्वेश्चन नंबर देखिए पैंसठ, स्थितिज ऊर्जा के संबंध में कौन सा कथन सत्य नहीं है? स्थितिज ऊर्जा स्थिति के कारण अपना ऊर्जा संहित होता है इसमें, और इसमें से आप देखिएगा कौन सा सत्य नहीं है, तो ये देखिए स्थितिज ऊर्जा क्रियाशील ऊर्जा, ये बात आपको साफ साफ गलत है। स्थितिज ऊर्जा क्रियाशील ऊर्जा नहीं है। स्थितिज ऊर्जा परिवर्तन से नहीं, परिवर्तन तो नहीं, स्थिति के कारण ये उत्पन्न होता है, तो यह भी आपको गलत हो जाएगा। स्थितिज ऊर्जा संचित ऊर्जा नहीं है, ये तो साफ साफ गलत दे रहा है। संचित ऊर्जा ही होता है स्थितिज ऊर्जा, स्थिति मतलब एक जगह स्थित होता है उसी में ऊर्जा सम्मिलित हो जाता है। तो ये उपयुक्त में से सभी जो है असत्य दिया हुआ है, पैंसठ के आंसर डी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर आपको छाछठ देखिए, निम्न में से कौन सी तरंग अनुप्रस्थ नहीं है? इसमें से बताना है कौन सी तरंग जो है ये अनुप्रस्थ नहीं है। तो सर्पिलाकार आपको स्प्रिंग से उत्पन्न जो तरंग होता है वो आपको अनुदैर्ध्य तरंग होता है, ये याद रखिएगा। और ये आपको क्या हो जाएगा, अनुदैर्ध्य तरंग का ही उदाहरण होता है। ये आपको पूछ रहा है कि कौन सा अनुप्रस्थ, अनुप्रस्थ नहीं है। ये आपसे देखिए क्वेश्चन क्या पूछ रहा है कि इनमें से कौन से तरंग जो है अनुप्रस्थ नहीं है, अनुप्रस्थ नहीं है पूछ रहा है। अगर अनुप्रस्थ पूछता तो अब सही हो जाता। तो मैंने आपको बताया ना ये वाला जो आगे उत्पन्न हो जाएगा ये अनुदैर्ध्य तरंग हो जाएगा और यही अनुप्रस्थ तरंग नहीं है। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर सड़सठ देखिए कि ताप गतिकी का प्रथम नियम समानता किससे संबंधित है। जो ताप गतिकी का प्रथम नियम है, थर्मोडायनेमिक आप पढ़े होंगे तो उसमें ये पढ़े होंगे, तो ये किससे है, तो ऊर्जा संरक्षण के नियम से संबंधित है। जो ताप गतिकी का प्रथम नियम है ऊर्जा संरक्षण के नियम से, ठीक। तो इसका आंसर सड़सठ का आंसर डी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर अड़सठ देखिए, निम्न में से लेंस का सूत्र का फॉर्मूला है। लेंस का सूत्र का फॉर्मूला क्या होता है, one by F by one by V minus one by U, ठीक है, याद रखिएगा। लेंस की क्षमता डायप्टर में मापा जाता है, तो सिक्सटी एट के आंसर ए हो जाएगा। सिक्सटी नाइन देखिए, जब अर्धचालक को गर्म किया जाता है तो इसके प्रतिरोध पर क्या प्रभाव पड़ता है। जब अर्धचालक होते हैं जैसे सिलिकॉन हुए, जर्मेनियम हुए, इसको आपको गर्म किया जाता है तो इसको क्या हो जाता है, इसमें प्रतिरोध जो होता है, प्रतिरोधकता इसका क्या हो जाती है, कम हो जाती है, ठीक। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, सिक्सटी नाइन के आंसर ए हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी देखिए, ये थोड़ा धुंधला दिखाई दे रहा है लेकिन मैं पढ़कर अच्छे से बता रहा हूँ। संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत किसी व्यक्ति को विदेश की यात्रा का आपको संरक्षण प्रदान किया गया है कि विदेश में आप जा सकते हैं, ये आपको फंडामेंटल राइट दिया है। ये मेनका गांधी बनाम जो भारत से मामला आया था तो उसमें ये बताया गया था, ये अनुच्छेद इक्कीस में, ठीक, जीवन के स्वतंत्रता में आपको। क्वेश्चन नंबर देखिए इकहत्तर दिए, भारतीय संविधान सभा की पहली बैठक कब हुई थी? तो भारतीय संविधान सभा की जो पहली बैठक हुई थी ये 9 दिसंबर 1946 को हुई थी, और जो आपको दूसरी बैठक हुई थी यह 11 दिसंबर 1946 को हुई थी, और जो पहली बैठक हुई थी अस्थायी तौर पर अध्यक्षता सच्चिदानंद सिन्हा ने किया था, और आपको दूसरी जो बैठक हुई थी ग्यारह दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस को, इसको अस्थायी तौर पर अध्यक्षता राजेंद्र प्रसाद मित्र की राजेंद्र प्रसाद को अस्थायी सदस्य चुन लिया गया था, ठीक। और तेरह दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस को जवाहरलाल नेहरू ने संविधान सभा में उद्देश्य प्रस्ताव प्रस्तुत किया था।
क्वेश्चन नंबर बहत्तर, निम्नलिखित में कौन सा कथन सत्य सत्य है? इसमें से बताना है कौन सा कथन सत्य है। क्वेश्चन नंबर बहत्तर है तो यह है भारत एक संसदात्मक प्रजातंत्र है। संसदीय प्रणाली कहाँ से देन है? तो ब्रिटेन के then है और भारत एक संसदात्मक प्रजातंत्र, ये सही है, ठीक। क्वेश्चन नंबर तिहत्तर देखिए, सेवा के अधिकार की अवधारणा सर्वप्रथम किस देश में प्रारंभ हुआ? तो सेवा के अधिकार की जो अवधारणा है ये सर्वप्रथम किस देश में प्रारंभ हुआ था? तो ये ब्रिटेन में हुआ था, ठीक। क्वेश्चन नंबर चौहत्तर कि भारत के राष्ट्रपति अपनी शक्तियों का प्रयोग करते हैं। तो भारत के जो राष्ट्रपति होते हैं ये अपने शक्तियों का प्रयोग करते हैं, ये आपको बताना है। भारत के राष्ट्रपति के बारे में जो दिया है ये आर्टिकल बावन देखिएगा, उसमें दिया है कि भारत के एक राष्ट्रपति होंगे जिसमें सभी संघ की कार्यपालिका शक्ति निहित होगी और इनको आपको सहायता करने के लिए क्या करना पड़ेगा, कौन इनको सहायता करेंगे, तो ये करेंगे सीधे अथवा अपने अधीनस्थ अधिकारियों द्वारा। चौहत्तर के आंसर बी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर पचहत्तर देखिए कि लोका लोकसभा अध्यक्ष, लोकसभा के प्रथम अध्यक्ष जिसे जिनके विरुद्ध अविश्वास प्रस्ताव, तो सबसे पहले दे दिया लोकसभा के प्रथम अध्यक्ष हो जाएंगे, ये कौन से हैं जिनके बीच विरुद्ध अविश्वास प्रस्ताव, तो सबसे पहला ही अध्यक्ष कौन थे? जीबी मावलंकर, इनके ही विरुद्ध लाया गया था अविश्वास प्रस्ताव, लेकिन वो खारिज हो गया था। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? सी हो जाएगा। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर छिहत्तर, वर्तमान में भारत में कितने राज्य और संघ राज्य हैं? पहले भी आपको बताया था कि भारत में अब अट्ठाईस राज्य और आठ संघ राज्य हो चुके हैं। छिहत्तर का आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर? ए हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सतहत्तर देखिए, जनसंख्या नियंत्रण और परिवार नियोजन संविधान के सातवीं अनुसूची की किस सूची में की विषय है? जो सातवीं अनुसूची है उसमें कौन सी सूची में आता है जनसंख्या नियंत्रण के लिए बारे में आपको दे रहा है, या पर, परिवार नियोजन के बारे में, जनसंख्या कम करने वाले के बारे में, ये समवर्ती सूची में आता है। कौन सा समवर्ती सूची में? आपसे ये क्वेश्चन पूछ सकता है कि अभी संघ सूची में कितना सब्जेक्ट है, तो पहले आपको संतानवे था, बढ़कर अब कितना हो गया है? सौ, अब सौ हो गया है। वैसे राज्य सूची में पूछ सकता है कि कितना सब्जेक्ट है, तो पहले राज्य सूची में छियासठ सब्जेक्ट था, अब घटकर कितना हो गया है? इकसठ हो गया है, राज्य सूची वाला घटा है। समवर्ती सूची में पहले कितना सब्जेक्ट था? सैंतालीस था, अब बढ़कर कितना हो चुका है? बावन हो चुका है, ये भी ध्यान में रखिएगा। जो इस तीनों सूची से आपको जो बच जाता है वो अपशिष्ट कहलाता है और संसद के पास चला जाता है, ठीक। क्वेश्चन नंबर अठहत्तर देखिए, राज्य सरकार के कार्यकारी अध्यक्ष या संवैधानिक प्रमुख कौन होता है? तो राज्य सरकार के कार्यकारी अध्यक्ष राज्यपाल होते हैं। राज्यपाल बनने के लिए न्यूनतम आयु पैंतीस वर्ष चाहिए और इनकी नियुक्ति राष्ट्रपति द्वारा की जाती है। क्वेश्चन नंबर उनासी देखिए, निम्नलिखित में से किस समिति आयोग ने न्याय पंचायत के गठन की सिफारिश की थी कि न्याय पंचायत हो, न्याय पंचायत होना चाहिए? ये कौन किए थे? तो अशोक मेहता समिति ने किए थे, ठीक। और यही दो स्तरीय पंचायती राज व्यवस्था के बारे में भी बताए थे। त्रिस्तरीय जो पंचायती राज है ये बलवंत राय मेहता समिति ने बताए थे। क्वेश्चन नंबर अस्सी देखिए, भारतीय संविधान सभा ने राष्ट्रीय ध्वज को सर्वप्रथम कब स्वीकार किया था? तो भारतीय जो संविधान सभा है ये राष्ट्रीय ध्वज को सबसे पहले जो स्वीकार किया गया था इनके द्वारा, ये 22 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को। तो ऑप्शन में कहीं नहीं है 22 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस, इसलिए इसका आंसर हो जाएगा डी। क्वेश्चन नंबर इक्यासी देखिए, इसको सम्मिलित करना है क्वेश्चन नंबर इक्यासी को, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये दिया हुआ है, तो यहाँ पर मैं आपको सम्मिलित कर देता हूँ। मंत्रिमंडलीय सरकार जो ब्रिटेन का देन है, केंद्र राज्य संबंध जो अभी भारत में जैसा है वो कनाडा वाला है जिसमें केंद्र को ज्यादा शक्ति है। आपात उपबंध जर्मनी से लिया गया है। मूल अधिकार कहाँ से लिया गया है? अमेरिका से। और मूल अधिकार संविधान के भाग तीन में है और इसे ही संविधान का मैग्ना कार्टा भी कहा जाता है। देखिए जो संविधान जो मैं अभी क्वेश्चन करा रहा हूं बिहार दरोगा के लिए, आप लोग नहीं कर रहे होंगे संविधान का, वो 700 क्वेश्चन में करा रहा हूं। अगर वो क्वेश्चन कर लेते हैं तो देखिए सेट लगाकर एक बार आप जितना भी क्वेश्चन करा हूं उतना ही क्वेश्चन कर कर देखिए अच्छा खासा क्वेश्चन आप बनाने शुरू कर देंगे, ठीक। तो वो भी सेट आप देखा कीजिए। सल्तनत काल में राजस्व विभाग का प्रमुख क्या कहलाता था? सल्तनत काल में जो राजस्व विभाग का प्रमुख था वो वजीर या प्रधानमंत्री कहलाता था, ठीक। तो एटी के आंसर ए हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 83 देखिए कि अकबर द्वारा फतेहपुर सीकरी का स्थापना कब किया गया था? अकबर द्वारा जो फतेहपुर सीकरी है इसकी स्थापना या राजधानी परिवर्तन आगरा से फतेहपुर सीकरी किया गया था। गुजरात विजय, विजय जब हुआ था आपको पता होना चाहिए, तो उसके उपलक्ष्य में फतेहपुर सीकरी के ही आपको दरवाजा, बुलंद दरवाजा अकबर द्वारा ही बनवाया गया था। और ये जो परिवर्तन किया गया था ये 1571 में किया गया था। क्वेश्चन नंबर 84 देख लीजिए, पुरंदर संधि कब हुई थी? पुरंदर के संधि जो हुई थी यह महाराजा जयसिंह और शिवाजी के मध्य हुई थी, 1665 में हुआ था, ये याद रखिएगा। चौरासी के आंसर क्या हो जाएगा? सी। क्वेश्चन नंबर 85 देखिए, चार बाग बनाने की परंपरा शुरुआत किस शासक द्वारा की गई है? तो चार, चार बाग बनाने की परंपरा की शुरुआत जो की है अकबर द्वारा। और अकबर के ही शासनकाल में सबसे पहले ये पूछ सकता है कौन सा शासक है जो कि तंबाकू का सेवन किया था, तो वो अकबर ही हो जाएगा, ये भी ध्यान में रखिएगा। क्वेश्चन नंबर 86 देखिए कि मंदसौर अभिलेख निम्न में से किस, किस शासक के संबंधित है? जो मंदसौर अभिलेख है ये किससे संबंधित है? ये यशोवर्मन से संबंधित है, ये याद रखिएगा, क्वेश्चन पूछता है यशोवर्मन से संबंधित है। अब आपसे पूछ सकता है कि जो समुद्रगुप्त से संबंधित है वो कौन सा है? तो वो है प्रयाग जो स्तंभ अभिलेख है वो समुद्रगुप्त से संबंधित है। और जो आपसे ये पूछ सकता है कि ये रुद्रदामन से कौन से संबंधित है, तो ये आपको जूनागढ़ जो गिरनार में स्थित है ये रुद्रदामन से संबंधित है। क्वेश्चन नंबर 87 देखिए, होनसांग का संबंध कौन, होनसांग के संबंध में कौन सा कथन गलत है? इसमें से बताना है कौन से गलत है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये हर्षवर्धन के शासनकाल में आया था, ये तो सही है। इसका भ्रमण वृत्तांत सुयुंग की में किया गया है, ये भी सही है। होनसांग ने बुद्ध की प्रतिमा के साथ साथ सूर्य शिव की प्रतिमा को भी पूजन किया था, ये भी सही है, ठीक। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? डी हो जाएगा, ये सभी सत्य है होनसांग के बारे में। क्वेश्चन नंबर 84 देखिए, सिंधु सभ्यता के प्रमुख स्थल रोपड़ किस नदी के किनारे है? तो ये जो रोपड़ है ये किस नदी के किनारे अवस्थित है, ये आपसे पूछ रहा है। तो ये सतलज नदी के किनारे स्थित है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? डी। रावी नदी के किनारे कौन सा स्थित है? तो हड़प्पा रावी नदी के किनारे। सिंधु नदी के किनारे कौन स्थित है? तो मोहनजोदाड़ो या चुन्हुदड़ो, ये आपको ये सिंधु नदी के किनारे है। लोथल आपको याद रखिएगा, लोथल कौन से किनारे है जो गुजरात में स्थित है? भोगवा नदी के किनारे है, ठीक। और जो रंगपुर है ये मादर नदी के किनारे है। क्वेश्चन नंबर 89 देखिए, उत्तरकालीन मुगल सम्राट में सर्वाधिक समय तक शासन किसने किया था? तो उत्तरकालीन ये दे रहा है सबसे, अगर ये पूछेगा मुगल काल में सबसे ज्यादा जिसके द्वारा शासन किया गया था वो अकबर द्वारा किया गया था, लेकिन उत्तरकालीन पूछ रहा है इसके 1707 के बाद जो शासक आए थे वो उत्तरकालीन शासक कहलाते हैं, ठीक। और यहाँ पर मुगल वंश का आपको खत्मा हो, होने शुरू हो जाता है। ये शाह आलम द्वितीय था, शाह आलम द्वितीय ने अच्छा खासा शासन किया था, पंद्रह सौ उनसठ से लेकर अठारह सौ छह तक सैंतालीस वर्ष तक शासन किया था। क्वेश्चन नंबर आपको नब्बे देखिए, प्रमुख जैन तीर्थंकर में अरिष्टनेमी बाईसवें प्रतीक चिन्ह क्या है? अरिष्टनेमी के जो बाईसवें प्रतीक है इनका आपको चिन्ह बताना है, इनका क्या है, ये आपसे क्वेश्चन पूछ सकता है, ठीक। तो ये बाईसवें तीर्थंकर थे और इनका जो अरिष्टनेमी का है तो इनका जो वाला चिन्ह है यह है शंख है। और आपको ये पूछ सकता है कि जो चौबीसवें और या वास्तविक तीर्थंकर बोले जाते हैं जैन धर्म के महावीर जी, उनका कौन सा था? तो उनका सिंह था, ये भी ध्यान में रखिएगा। आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर इक्यानवे है कि लंगर व्यवस्था को किस सिख गुरु ने अस्थायी बना दिया था? लंगर व्यवस्था तो गुरु नानक द्वारा शुरू किया गया था, लेकिन अस्थायी अगला गुरु इसके द्वितीय जो गुरु थे गुरु अंगद ने इन्हें अस्थायी बना दिया था और गुरु अंगद ने ही गुरु गुरुमुखी लिपि का भी शुरुआत किया था। क्वेश्चन नंबर बानवे देखिए, निम्नलिखित में गवर्नर जनरल में किसने राजकीय कोषागार को मुर्शिदाबाद से हटाकर कलकत्ता ला दिया था? तो ये मुर्शिदाबाद से हटाकर कलकत्ता जो राजकीय कोषागार है लाया गया था किसके द्वारा? तो वारन हेस्टिंगन द्वारा लाया गया था। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ए हो जाएगा, वारन हेस्टिंगन द्वारा। क्वेश्चन नंबर तिरानवे देखिए, बरेली में हुए अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह को दबाने वाला ब्रिटिश नायक कौन था? तो बरेली में जो विद्रोह हुआ था उसको दबाने वाला जो था यह हडसन था।
तिरानवे के आंसर सी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर चौरानवे है कि पहली बार स्वराज्य शब्द का प्रयोग कब किया गया? पहली बार जो स्वराज्य शब्द का प्रयोग किया गया था यह 1906 में किया गया था। 1906 में ही आपको मुस्लिम लीग की भी स्थापना किया गया था, ये भी ध्यान में रखिएगा। और जो ये आपको अधिवेशन हो रहा था ये कलकत्ता अधिवेशन हो रहा था कांग्रेस का, और इसी में स्वराज्य शब्द का प्रयोग किया गया था दादा भाई नौरोजी द्वारा, क्योंकि दादा भाई नौरोजी ही इसकी अध्यक्षता कर रहे थे। क्वेश्चन नंबर पंचानवे देखिए कि आर्थिक सहयोग और विकास संगठन का मुख्यालय कहाँ है? आर्थिक सहयोग और विकास संगठन का जो मुख्यालय है यह पेरिस में है। इंटरपोल का भी आपको जो मुख्यालय है ये आपको पेरिस में ही पड़ता है। और आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर छियानवे देखिए, सावक निम्न में से किस देश का गुप्तचर संस्था है? जो सावक है ये किस देश का गुप्तचर संस्था है? यह है ईरान का। और मोसाद किसका है? इसराइल का है। क्वेश्चन नंबर 97 देखिए, उनचासवीं समानांतर रेखा किन दो देशों के अंतर्राष्ट्रीय सीमा रेखा है? उनचासवीं जो समानांतर रेखा है किन दो देशों के आपको अंतर्राष्ट्रीय सीमा रेखा है? ये यूएसए और कनाडा के बीच में है। दक्षिणी और उत्तरी कोरिया के बीच में कौन पड़ता है? ये आपसे क्वेश्चन पूछ सकता है। अड़तीस अड़तीसवीं समानांतर रेखा पड़ता है, ठीक। और चौबीसवीं अगर पूछता है ना, चौबीसवीं किसके बीच है? तो भारत और पाकिस्तान के बीच में है, ये याद रखिएगा समानांतर रेखा। क्वेश्चन नंबर आपको अंठानवे देखना है कि भारत का सबसे ऊंचा बांध किस राज्य में स्थित है? जो भारत का सबसे ऊंचा बांध है ये किस राज्य में स्थित है? तो ये उत्तराखंड में स्थित है। कौन सी नदी पर? तो भागीरथी भागीरथी नदी जो है उस पर ही टेहरी बांध जो है ये सबसे ऊंचा बांध है भारत का, ये स्थित है। क्वेश्चन नंबर नाइन नाइन्टी नाइन देखिए, कृत्रिम उपग्रह को अंतरिक्ष में परीक्षण करने वाला प्रथम देश कौन है? जो कृत्रिम उपग्रह को अंतरिक्ष में परीक्षण किया था ये सबसे पहला जो देश था रूस था। क्षेत्रफल के हिसाब से सबसे बड़ा देश जो है ये रूस है, ये भी ध्यान में रखिएगा। क्वेश्चन नंबर सौ देखिए, निम्नलिखित में कौन मूल राशि नहीं है? ये आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर सौ है, निम्नलिखित में कौन मूल राशि नहीं है? ऐसे सात मूल राशि होते हैं, तो इसमें से आपको आयतन हो जाएगा, मीन्स की सौ के आंसर डी हो जाएगा, ये मूल राशि नहीं है, लगा लीजिएगा सौ के आंसर डी। देखिए जो मूल राशि है सातों का मैं नाम बता देता हूँ, जैसे लंबाई हुआ, समय हुआ, ताप हुआ, द्रव्यमान हुआ, विद्युत धारा हुआ, ज्योति तीव्रता हुआ और पदार्थ की मात्रा, ये मूल आपको होते हैं, ठीक। ये याद रखिएगा। तो टोटल मैंने आपको क्वेश्चन करा दिया, कैसा लगा जरूर बताइएगा। और मैं बैक टू बैक सभी क्वेश्चन आपको सभी सेट कराते रहूंगा, बस आप लोग सभी सेट लगाते रहिएगा, ठीक। ये घबराइएगा मत कि ये लगातार सब सेट देने लगे, क्योंकि मुझे जब भी समय मिलता है मैं आपको वीडियो बनाकर अपलोड करता हूँ और अच्छे से समझा रहा हूँ, ये भी बताइए। अच्छा लगा वीडियो तो लाइक कीजिएगा। और जो भी करंट अफेयर या आपको संविधान का सीरीज स्टार्ट किया हूँ और भी सब्जेक्ट का सीरीज स्टार्ट होगा एग्जाम से पहले सभी मैं आपको करा दूंगा, वो भी देखते रहिएगा। वीडियो देखने का आपका बहुत बहुत धन्यवाद।